वेलकम टो रोशी हायात किचिन बिसमिल्लार्मानी रहीम असलाम अलेकुम फ्रेंड्स क्यों कैसा लग रहा है आगे है ना मुह में पानी आप लोगों के भी जी है आप हम बनाएंगे बोटी मसाला कवाब जो की बहुत ही मज़ेके होते हैं और इसको बनाना बहुत असान होता संबसे अची बात है आप इसको पहले से बना के भी रख सकते हैं और बाद में महमानों को सर्फ कर सकते हैं तो चलिए इस बोटी मसाला कवाब को बनाना हम अम स्टार्ट करते हैं तो मैंने यहां पर सबकर एं प्रशिक कोकर पहन ले लिया है और उसमें मठन को हम डाल कर से इसमें 17 पर फिस हैं कर से अपर डालें यहाँ करद मैंने फ्रेश का यूस किया और नमक अपने टेस्ट के इसा य हैंसे साथ जाएगा यहां पर लाल मिट्च काrika और अपने अपने अपना घूर चांट के यहैं दों टोंदोरी मसाला डालूंगे यह एमिरा मि she चाहिए तो आप मुझे comment box में बता सकते हैं मैं इसका वीडियो भी शेयर कर दूँगी यह तंदूरी मसाला बहुत ही मज़ेगा बनके तयार हुआ था और इसको आप काफी चीजों में यूज कर सकते हैं तो अब यहां पर हम डालेंगे color के लिए डालेंगे एक बड़ा चमस म बना और कुटर जीरा पौडर यहां पर इस जो रोस्टेड वाला हम जीरा पौडर डालती है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इससे और इन सारे चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें हम डालेंगे पानी तो यहां पर आदा कप मैंने पानी का बहुत अच्छा आता है लेकिन यह डालना पूरी तरह सर अप्शनल है अब इसको हम फ्लेम को हाई फ्लेम पर रख देंगे एक रिजल आने देंगे और जब एक रिजल आ जाएगी इसके अंदर तो हम फ्लेम को कर देंगे मीटियम टू लो पर और इसको दस मिनिट के लिए पकने देंगे उसके बाद में फ्लेम को हम आफ कर देंगे और इसका प्रेशर अपने आप रिलीज होने देंगे और आपको लगे कि इस स्टेज पर बटन आपका गला नहीं है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए गैस पर और रख सकते हैं और यह देखिए अब इसमें ज दालाता है वो सफिशेंट है और यहां पर जो मटन है यह भी अच्छे से गल चुका है पूरी तरह से टेंडर हो चुका है यह अब इसको हम एक बार फिर से इस तरह से चला लेंगे जो थोड़ा बहुत ही पानी होगा वो रिलीज हो जाएगा और अब इसको फ्लेम को हम उसको फील है जब गरम करते हैं तो बटर हमारा जलता नहीं है और यीपटर हम करते हैं और जब बटर हमारा अच्छे ए गरम हो जाएगा तो कि गडीर मफिलेंगों पेसपे पांडे नहीं लगतर कर दिया है उतरहां से सारे पिशें ना गल्रफ देना पर पेंडी विलींग जाते हैं जो कि देखने में भी बहुत अच्छा हम एम सिक वह अजाता है स्टिक्स होती है में GUY वह हर में नहीं तो मैंने आपको से ऐसान तरीकिसे बनाना बताया है पर हम इसके एक तरफ से इसाफ इसका इने देंगे और जब आपको लगये कि यह पर आने लगे है तो सारे मटन के पीसिस को हम टर्न कर देंगे और हाई फ्लेम पर हम इसको दूसरी तरफ से भी अच्छा सा कलर आने तक फ्राइग कर लेंगे कि ये देखें या आप देख्व diff इसमें अने लागा है तो मैंने इसके पलट दिया था और ये अच्छे से दोनों तरफ से इसमे अच्छे से आ गतलए अब कर देंगे अदुकल low और दीश में थोड़ा से इसका एक गड़ा सब लेंगे और उसमें आप तो एक कटोरी ले लिजी मैंने फॉइल पेपर की कटोरी बना लिए और उसमें जलता हुआ कोईला रखके हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऐल डाल देंगे और इसको कवर करके रख देंगे क्योंकि हमें इसमें इसमों की फ्लेवर चाहिए जो बाजार वाले होते हैं वो तो बार् कन हटा लगाया था वह मैंने हटा दिया है और यह देखिए आप देख रहे हैं क्या जबरदस्त वाले हमारे बोटी मसाला कवाब बनके तैयार हुए हैं फ्रेंड्स क्या जबरदस्त इसमें से खुश्बू आ रही है और देखने के वी यह खाने का मन करने लगता है और यह जबरदस रेसिपी को आप जरूर्य कीजिए और मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए आपको चरण आएकन केButton बट्स किलिक कीजिए इसा करने से मेरे वीडियोस से रिलेटिड जो भी नोटिफिकेशन है वह आप आपसे देख रहे हैं आपके जबर्दस्ती हमारे मटन कवाब बनके तयार हुए है तो इस रेसिपी को ट्राइ करना तो जरूर बनता है तो चलती हूं मेग नहीं रेसिपी के साथ में फिर मुलाक आता होगी इंशालला दौ में याद रखिए थेंकिए पर वाचिंग मैं